आइए तो अब अपन अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 13। यहाँ पे अपने को एक डायोड दिया हुआ है और अपने से करंट फ्लो पूछा गया है कि A से B में कितना करंट फ्लो होगा। तो अपन यहाँ पे देखें और क्या क्या चीजें गिवन है। यहाँ पे अपने को 1 किलो ओम का रेजिस्टेंस दिया हुआ है और ये जो डायोड है, अब अपने को ये चेक करना है कि यहाँ पे करंट बहेगा या नहीं बहेगा। तो क्या उसके लिए अपने को ये चेक करना होगा कि ये फॉरवर्ड बायस में है या नहीं है। तो अपन ने देखा यहाँ पे +4, वहां पे -6, तो हाँ ये फॉरवर्ड बायस में है। अगर ये फॉरवर्ड बायस में है तो इसमें करंट फ्लो होगा। तो अपन लिख सकते हैं करंट के बराबर I बराबर potential difference upon resistance R। तो पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पे क्या हो जाएगा, VA minus VB upon resistance R। तो ये कितना हो जाएगा अपना, VA कितना है +4 माइनस VB कितना है अपना -6, तो -6 वोल्ट यहां पे लिख लिया, अपॉन अपना रेजिस्टेंस कितना दे रखा है 1 किलो ओम, तो उसको मैं ऐसे लिख सकता हूं 10 की पावर 3। तो ये देखिए कितना हो गया 10 अपॉन 10 3, यानी कि 10 की पावर -2 एम्पियर। ये अपना यहाँ पे करंट आ गया। तो अपना कौन सा ऑप्शन सही हो गया यहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी जो है अपना यहाँ पे करेक्ट हो गया, 10 की पावर -2 एम्पियर। आइए अब देखते हैं स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 14। यहाँ पे अपने को बोल रखा है a charge flowing through a resistance R varies with time as Q is equals to AT minus BT square, where A and B are positive constants, the total heat produced is. तो अपने को अगर टोटल हीट प्रोड्यूस निकालना है तो अपन सब जानते हैं heat produce is equals to I square R, ये अपना फॉर्मूला होता है। तो अपने को करंट चाहिए होगा, है ना। तो अगर अपने को करंट चाहिए तो रेजिस्टेंस तो ऑलरेडी अपने को R given है। अगर अपने को करंट चाहिए तो क्या मैं इस इक्वेशन को ऐसे लिख सकता हूं, I is equals to dQ by dt, यानी कि इसको अगर मैं एक बार डिफ्रेंशिएट कर दूं तो मुझे करंट मिल जाएगा। तो वो कितना आया, A plus A minus of 2BT। अब मुझे ये पता करना है कि ये करंट कब तक फ्लो होगा। तो ये मुझे अगर पता करना है तो मैं क्या करूं, इस इक्वेशन को जीरो के इक्वल पुट कर दिया। अगर इस इक्वेशन को जीरो के इक्वल पुट किया तो यानी कि a minus 2bt equals to 0, यहां से मुझे टाइम कितना मिल गया a upon 2b, यानी कि ये वो टाइम है कि जब तक करंट फ्लो होगा। अब सिंपल सा फॉर्मूला है अपना हीट का I square R, इसको अगर मैं इंटीग्रेट कर दूं, यहां पे देखिए इसको I square R dt, और कहां से कहां तक, 0 से a upon 2b तक। तो क्या मुझे यहाँ पे टोटल हीट प्रोड्यूस मिल जाएगा? तो 0 से a upon 2b और आई स्क्वायर अपन ने कितना निकाला, आई कितना निकाला है, a minus 2bt, तो a minus 2bt का होल स्क्वायर r dt। यहाँ पे a minus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा दीजिए, तो ये कितना आ जाएगा आपके पास, 0 से a upon 2b और a square plus 4b minus of 2a, ये हो जाएगा 4abt और r dt तो यहाँ पे ऑलरेडी है ही सही। अगर आप इसको इंटीग्रेट करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा a cube r by 6b, और अपना कौन सा यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन ए। काफी आसान सा इंटीग्रेशन था, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट था, तो ये अपने को समझने की यहाँ पे बात थी। Option A is correct for this question. आइए स्टूडेंट्स देखते हैं अब अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15। यहाँ पे एक ब्लैक बॉडी है जो कि कितने टेम्परेचर पे है, ये उसका टेम्परेचर यहाँ पे गिवन है 5760 kelvin. The energy of radiation emitted by the body at a wavelength 250 nanometre कितनी है, U1 है। इसी तरह से 500 नैनोमीटर पे U2 है, 1000 नैनोमीटर पे U3 है। तो वीन्स कांस्टेंट यहाँ पे दिया हुआ है, वीन्स कांस्टेंट अपना B होता है जो कि कितना गिवन है, 2.8 इंटू 10 की पावर 6 न्यूटन मीटर, ये यहाँ पे पावर में है 6। Then which of the following is correct, तो इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो अब देखिए अपन यहां पे देखते हैं अकॉर्डिंग टू वीन्स लॉ, है ना, अकॉर्डिंग टू वीन्स लॉ आपने को एक ग्राफ पता है, और वो ग्राफ कैसा होता है, कुछ इस तरह से ये ग्राफ होता है। अब इसमें अगर आप देखें तो यहां पे है आपका ये 250 नैनोमीटर, ये हो गया आपका 500 नैनोमीटर और ये हो गया आपका 1000 नैनोमीटर। ठीक है, तो अपने को पता है कि हाईएस्ट पॉइंट पे जो वेवलेंथ होती है उसकी एनर्जी सबसे बड़ी होती है। तो यहां पे अपन देख रहे हैं कि अपनी जो वेवलेंथ आ रही है 500 मीटर आ रही है हाईएस्ट पॉइंट पे, तो 500 नैनोमीटर पे जो वेवलेंथ है उस पे क्या एनर्जी है अपने पास, उस पे अपनी एनर्जी है कितनी, U2। तो क्लियरली अपन ये लिख सकते हैं कि U2 जो है ग्रेटर देन U1 है। और U3 के बारे में इन्होंने कुछ इस तरह से पूछा नहीं है ग्रेटर लेसर देन का, तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पे अपना करेक्ट हो जाएगा, U2 greater than U1। इसमें सिंपल सा था, अपने को वीन्स लॉ पता होना चाहिए था। वीन्स लॉ का अपन ने ग्राफ बना लिया है यहाँ पे, वो ग्राफ कुछ इस तरह से आएगा। तो वीन्स लॉ में जो हाईएस्ट पॉइंट पे वेवलेंथ, जो उसकी एनर्जी जो करस्पॉन्ड कर रही होगी वो सबसे बड़ी होगी, हाईएस्ट वेवलेंथ पे हाईएस्ट एनर्जी होगी। तो 500 नैनोमीटर पे जो एनर्जी करस्पॉन्ड कर रही है वो एनर्जी कौन सी है, U2। तो U2 जो है सबसे बड़ी होगी, फिर U1 होगी। तो U2 greater than U1 is the correct option for this particular question. It is a very conceptual question, काफी अच्छा था, but we can say it will be a intermediate question, not too much easy, not too much hard, it's a intermediate question.